हेलो फ्रेंड्स, जय माता दी। कैसे हैं आप सब दोस्तों? दिवाली की तरह होली को भी बहुत ही तंत्र मंत्र और टोने टोटके के मामले में बहुत ही सुपर्ब रात्रि मानी जाती है। सभी लोग जब होली के हुड़दंग में डूबे होते हैं, चारों तरफ मस्तियों का आलम होता है, तब गुमनाम और सुनसान जगहों पर तंत्र मंत्र टोटकों से होली खेली जा रही होती है। इस होली में लाल, हरे, नीले, पीले रंग नहीं यूज़ होते, बल्कि देसी पान के पत्ते, काले तिल, सिंदूर, कपूर, नारियल, नींबू, लाल मिर्च, इन सभी से टोटके किए जाते हैं। दोस्तों, तांत्रिकों की दुनिया में दिवाली की तरह होली पर बहुत बड़ी परंपरा है। इन छोटे-छोटे उपायों को, चमत्कारी जो शास्त्रीय उपाय जिनको हम कहते हैं, उनको करने की और होलिका दहन से पहले का जो भद्रा का समय होता है वो ज़बरदस्त तांत्रिक सिद्धियों वाला समय माना जाता है। आपको मैं बता रही हूँ रोज़ नए नए उपाय कि क्या आपको करने हैं, क्या घर लाना है आपको होली से पहले, किन चीज़ों को आपको सिद्ध करना है, स्थापित करना है। लेकिन दोस्तों, जब घड़ा भरा हुआ होता है तो उसमें आप पानी नहीं डाल सकते, इसलिए इन चीज़ों को लाने से पहले आपको एक काम ज़रूर करना है और वो है अपने घर से कुछ अनवांटेड चीज़ें हैं, कुछ ऐसी चीज़ें जो आपके घर में निगेटिविटी फैलाती है, उन चीज़ों को अपने घर से बाहर कर देना है। आप देखेंगे आपके जो बुरे दिन हैं वो अच्छे दिनों में बदलने लगते हैं। अक्सर घर में रखी हुई ये चीज़ें एक समय के बाद बुरा असर देने लगती है। और हमारे वास्तुशास्त्र में बहुत ही स्ट्रिक्ट तरीके से बताया गया है कि घर में क्या रखना चाहिए, क्या नहीं रखना चाहिए। जो नहीं मानते ठीक है, आपकी लाइफ अगर ओके चल रही है आप रखे रखें, लेकिन अगर आपका भाग्य कहीं रुक सा गया है और आपको बार-बार विपत्तियों का सामना करना पड़ता है तो हर निर्जीव वस्तु में भी अपनी एक ऊर्जा होती है, इस बात का आपको ध्यान रखना चाहिए। लेट्स सपोज आपके घर में खाली लोटा आपने कहीं रख के रखा है, सालों से ऐसे ही पड़ा है, या पुराना सा कोई एंटीक है वो अपनी जगह पड़ा है, एक ताजमहल आपको आपकी पत्नी ने शायद गिफ्ट किया होगा शादी के पहले, आज 25-26 साल हो गए वो ऐसे ही पड़ा है। हो सकता है एक निर्जीव सी चीज़ है, पर आपको मैं बता दूं उसमें भी ज़बरदस्त नेगेटिव ऊर्जा होती है और हो सकता है आपके घर में आपकी बर्बादियों का कारण वो हो। दोस्तों, घर में कुछ चीज़ें हैं, अगर आपके घर में होती है तो बर्बादी का आलम हो जाता है, नकारात्मक ऊर्जा का भंडार होता है और जीवन दुखमय होता जाता है।
आपको मैं बता दूं, टूटी फूटी जो चीज़ें होती है, जैसे टूटे फूटे बर्तन, टूटी दर्पण, टूटे हुए इलेक्ट्रॉनिक सामान, तस्वीर, फर्नीचर, पलंग, टूटे हुए फर्नीचर जो भी है, घड़ी अक्सर होती है पुरानी हो जाती है, हम उसको जमा करके रख देते हैं, बैटरी डालेंगे बैटरी डालेंगे, वो पड़ी रहती है, महीनों तक पड़ी रहती है। इसी तरह से टूटे फूटे दिए होते हैं, जंग लग जाते हैं कोई दियों में, कोई दियों का कोना टूट गया या कुछ भी हो गया, हम उसको रख देते हैं। पुरानी झाड़ू हम फेंकते नहीं, नई झाड़ू लाते जाते हैं। पुराने मग्स होते हैं, क्रैक हो गए, कप्स होते हैं कांच के, वो क्रैक हो जाते हैं, ग्लासें फट जाती है, कटोरियाँ फट जाती है, प्लेट्स फट जाती है, हम उनको रखे रखते हैं। दोस्तों, इस तरह की चीज़ें आपको घर पे नहीं रखनी चाहिए। इससे घर में नकारात्मक ऊर्जा का निर्माण होता है और जो घर का मुखिया होता है वो मानसिक परेशानियों को झेलता रहता है और यह माना जाता है इससे वास्तु दोष उत्पन्न होता है और घर में लक्ष्मी का आगमन रुक जाता है। तो जब हम चाह रहे हैं कि हमारे घर में पॉजिटिव एनर्जी आए, इसके लिए हम तांत्रिक सामान, इतनी सारी चीज़ें खरीद रहे हैं। मैंने दूसरे वीडियो में बताया है कि आपको कुछ चीज़ें हैं जो आपको होली से पहले घर लानी चाहिए। तो घर से लाने के पहले, उन चीज़ों को अपने घर में आने के पहले या स्थापित करने के पहले आपको ये जो पुरानी चीज़ें हैं इनको पहले घर से बाहर करना चाहिए। दोस्तों, कुछ तस्वीरें होती है जो हमें अपने घर पे कभी नहीं रखनी चाहिए। जैसे हम मानते हैं कि भगवत गीता हम पढ़ते हैं तो हमारे जीवन को बदल सकता है। इसी तरह से अगर महाभारत का चित्र हमारे घर पे हो तो वो भी हमारी तकदीर को बदल सकता है, लेकिन उल्टे तरफ से, यानी वो हमें बर्बाद कर सकता है। भगवान नटराज की जो मूर्ति होती है, यानी शिव जी के क्रोधित अवस्था की मूर्ति होती है, अगर आप डांसर हैं या आप कला से रिलेटेड और उसको रखना चाहते हैं तो अपनी जो प्रैक्टिस का स्थान है वहाँ पर आपको रखना चाहिए, अपने घर में इसको स्थापित करके नहीं रखना चाहिए। इसी तरह से ताजमहल की मूर्ति या ताजमहल के चित्र, डूबती हुई नाव की चित्र, जैसे कई लोग शौक से टाइटैनिक जहाज़ जब डूबा तो लोग, टाइटैनिक मूवी आई तो लोगों ने घर में भर लिए टाइटैनिक के पोस्टर्स। आपको ऐसा नहीं करना चाहिए। इसी तरह से फव्वारे, जंगली जानवरों के, आप शौकीन होंगे जंगली जानवरों के, एनिमल्स के, डियर के, लायन के, एलिफेंट्स के, पर इनको आपको घर में इस तरह से नहीं लगाना चाहिए। किसी की समाधि या दरगाह की चित्र आपको घर पे नहीं रखनी चाहिए। जैसे कि ताजमहल, जो मैंने बताया कि ताजमहल भी क्या है, कब्र है, इसको आपको घर पे नहीं लगाना चाहिए। कांटेदार पौधे होते हैं उनको तो रख, जैसे कैक्टस आदि, उनको घर में रखना भी नहीं चाहिए और साथ ही इनके चित्र भी आपको नहीं लगाने चाहिए। इसी प्रकार से अगर देवी देवताओं के फटे पुराने चित्र हैं, पितरों के फटे पुराने चित्र हैं, इनको आपको तुरंत बदल देना चाहिए। इनको आपको घर पे इस तरह से नहीं रखना चाहिए, नहीं तो ये नकारात्मक भावों का विकास करते हैं और हमारे जीवन में धीरे-धीरे अच्छी घटनाएं होनी बंद हो जाती है।
दोस्तों, एक और चीज़ है जिसे हमें अक्सर अपने घर से बाहर कर देना चाहिए। मैं समय समय पर कहती हूँ कि आपको हमेशा अपने घर से पुराने कपड़ों की पोटली बना के, कुछ लोगों को आदत होती है घरों की अलमारी में, दीवान में, ऊपर टान होती है उस पर, या कबर्ड के निचले हिस्से में पीछे छुपा करके कपड़ों की एक पोटली कहीं ना कहीं हर आदमी छुपा के रख देता है। दोस्तों, फटे पुराने चद्दर हो, फटे पुराने कपड़े हो, ये घर में नकारात्मक मानसिकता लाते हैं, नकारात्मक ऊर्जा का निर्माण करते हैं और इस तरह के वस्त्रों को आपको किसी को तुरंत दान कर देना चाहिए। जो थोड़ा भी सामर्थ्यवान है वो आपके पुराने कपड़ों पे टोने टोटके आदि कर सकता है, इसलिए उनको देने से बचना चाहिए। इसके अलावा कुछ लोग क्या होते हैं, कितने भी पैसे हों, एकदम बड़ी टी शर्ट पहनेंगे या शर्ट पहनेंगे, माइट भी आप कोई भी ब्रांडेड आप पहन ले रहे हैं ज़ारा से ला करके या जहाँ से भी ला करके, और हज़ारों रुपए की है, दस बीस हज़ार की, लेकिन नीचे बनियान पहनेंगे फटी। आपको अपने जो अंग वस्त्र अंदर के पहनने के वस्त्र होते हैं वो कभी भी फटे हुए नहीं पहनना चाहिए, फट जाए उसको आपको चेंज कर देना चाहिए। इसी प्रकार टॉवेल आदि भी जो यूज़ करते हैं, अगर उसके चीथड़े निकल आए तो आपको उसको यूज़ नहीं करना चाहिए, नहीं तो ये आपके जीवन को बर्बाद कर सकते हैं। इनको आप पहले होली के पहले अपने घर से बाहर कर दें। कुछ लोग कबाड़ रख के रखते हैं। अब कबाड़ क्या करता है, हमारे जीवन का कबाड़ा करता है। इस बात को आप समझ लें। कुछ लोगों को आदत होती है बार बार घर में कबाड़ इकट्ठा करते हैं, जगह जगह आप उनके घर पे जाइए, कॉर्नर्स में कबाड़ इकट्ठा करके रखेंगे। कबाड़ खाना उनके लिए एक अलग होना ही चाहिए। उनको लगता है कि उससे उनको सेटिस्फैक्शन मिलती है कि ये जो पुराने हुए टूटे हुए चप्पल जूते पुरानी चीज़ें हैं, इनको इकट्ठा करके रखने से उनको लगता है कि हाँ उससे मोह होता है। कुछ लोगों को क्या होता है, कबाड़ से मोह होता है, उसको बाहर नहीं निकालेंगे वो। और ऐसे लोग अपने पैरों पर खुद कुल्हाड़ी मारते हैं, खासकर जो घर का मुखिया होता है। और अगर वो घर की छत पर या बालकनी में आपने इकट्ठी करके रखा है तो वो आपके परिवार की बरकत पर पूरा प्रभाव डालता है, पैसों की तंगी बढ़ाता है। ध्यान रखें, घर की छत हो, घर में कहीं पर भी फालतू का सामान आपको हरगिज़ नहीं रखना चाहिए, नहीं तो परिवार के सदस्यों के मन मस्तिष्क पर इसका बुरा प्रभाव पड़ता है। इससे घर में पितृ दोष उत्पन्न होते हैं। और ध्यान रखें दोस्तों, इस प्रकार से कबाड़ इकट्ठा करने से आपके जीवन की खुशहाली नष्ट हो जाती है। कुछ लोग क्या होता है, अपने जो पर्स रखते हैं पॉकेट में, तिजोरियां रखते हैं, वो घर में टूट फूट जाती है, पुरानी हो जाती है और उसी में पैसे और लक्ष्मी माता को स्थापित करते जाते हैं। आपको मैं क्या कहती हूँ, लक्ष्मी माता कौन है? लग्जरी की माँ है, यानी पैसा, धन, चमक दमक। दिवाली में हम क्या करते हैं, खूब सारी लाइटिंग करते हैं, खूब सारी चमक दमक करते हैं, घर को साफ सुथरा करके चमकाते हैं। क्यों? क्योंकि लक्ष्मी माता आने वाली होती है और लक्ष्मी माता को चमक दमक, लाइटिंग पसंद है, साफ सुथरी चमकीली चीज़ें, नई चीज़ें पसंद है। इसलिए हमेशा नयापन रखें अपनी ज़िंदगी में, कम रखें पर नयापन रखें।
इससे आपके जीवन में बरकत बनी रहेगी। अपने रुपये पैसे इधर उधर फेंक कर नहीं रखने चाहिए। एक स्थान नियुक्त होना चाहिए कि आप ऑफिस से आ रहे हैं तो आपका पर्स यहाँ रहना चाहिए, इस जगह आपको रखना चाहिए। प्रॉपरली संभाल के रुपये बिखेर के या मोड़ करके आपको कभी नहीं रखने चाहिए। इसी तरह से पर्स में मैंने दूसरा वीडियो भी दिया हुआ है कि पर्स में चाबियाँ, जो भी अपवित्र चीज़ें होती है, ये सब चीज़ें आपको नहीं रखनी चाहिए। पर्स को हमेशा साफ़ सुथरा और नयापन करके रखना चाहिए। दोस्तों, टूटी या खुली हुई अलमारी, कुछ लोग क्या होते हैं, किताबें रखने या कुछ छोटा मोटा सामान रखने वाली जो अलमारियां होती है जिसमें बंद करने का दरवाज़ा नहीं होता, उनमें कांच नहीं लगा है तो वो खुली मानी जाती है। माना जाता है कि ऐसी अलमारी अगर घर में आपके भी है, बार बार आपने खोल के रखी है, डायरेक्ट जिसमें से सभी चीज़ें दिखाई देती है, तो ये आपके घर में कार्यों में बाधाएं लाती है, रुकावट लाती है और धन को पानी की तरह बहा कर ले जाता है। इसलिए इस प्रकार के फर्नीचर अगर आपके घर पे हैं तो या तो उनमें आप स्लाइडिंग डोर्स लगवा लें या कांच लगवा लें, लेकिन आपको खुले हुए अलमारियाँ नहीं रखनी चाहिए। अगर शोकेस की तरह उसको यूज़ करके आप छोटी मोटी चीज़ें रखना चाहते हैं, डेकोरेटिव कुछ शो पीसेज, एक अलग बात है, बाकी उसमें सामान आपको नहीं ठूंसना चाहिए। ये सभी चीज़ें आपको बिल्कुल नहीं रखनी चाहिए। मैं हमेशा कहती हूँ नकली फूल आदि आपको घर पे प्लास्टिक के फ्लावर्स या जो भी नकली फ्लावर्स होते हैं जो ब्लूम नहीं करते हैं, वो आपको घर पे किसी भी हाल में नहीं रखने चाहिए। नकारात्मक ऊर्जा ये पैदा करते हैं आपके घर पे और इसका सीधा असर परिवार की आर्थिक स्थिति पर पड़ता है, स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं उत्पन्न करता है। इसलिए कलाकृतियों के नाम पर ऐसी पे-, पेंटिंग्स या चीज़ें नहीं लेकर के आएँ जिसमें सूखे टूट हो, मानव रहित उजाड़ शहर हो, बिखरा हुआ घर हो, सूखा पहाड़ हो या मृत प्राय सजावटी चीज़ें हो जो मानी जाती कलात्मक होती है, लेकिन वास्तुशास्त्र के अनुसार ये सभी चीज़ें नकारात्मक ऊर्जा आपके घर में पैदा करती है। कोई भी लकड़ी की तो कोई भी फर्नीचर भी हो तो टूटी हुई चेयर, टेबल जो भी पड़ी हो, ये आपको तुरंत फेंक देनी चाहिए। ये आपके पैसों और तरक्की को रोकते हैं और ख़ासकर जो आपकी बैठक में सोफ़ा यूज़ होती है वो फटा हुआ या टूटा हुआ नहीं होना चाहिए। होली के पहले पॉजिटिव एनर्जी का हम वास करने वाले हैं होली पर अपने घर में छोटी छोटी चीज़ों से, तो इससे पहले आपको वो चीज़ें लाने के पहले आपको अपने घर में बनने वाले मकड़ी के जाले आदि साफ सफाई तुरंत कर लेनी चाहिए। नहीं तो माना जाता है मकड़ी के जाले अगर आपके घर पे आ गए तो आपके अच्छे दिन भी बुरे दिन में चुटकियों में बदल जाते हैं। अक्सर लोग क्या करते हैं, घर के किसी कोने के ऊपरी हिस्सों में जाले लगे रहते हैं, उनको अनदेखा करते हैं। कुछ लोग उनको हटाने से डरते हैं क्योंकि इससे किसी के घर तोड़ने का आभास होता है। कुछ लोग सोचते हैं हम मकड़ी का घर तोड़ रहे हैं, ले और क्योंकि ये शिकारी को फंसाने के लिए बनाती है, इसलिए माना जाता है कि ये जाला होना अनुचित होता है। खासकर हमारे जीवन में प्लास्टिक ने एक ऐसी जगह बना ली है जहां हम भी अपने जीवन को प्लास्टिकलेस होने का सोच भी नहीं सकते। हर समय कितनी सारी मुहिम चलाई जाती है कि प्लास्टिक्स का यूज़ बंद कीजिए, प्लास्टिक्स का यूज़ बंद कीजिए। शायद एक आध महीने दो महीने चेंजेस होते भी हैं, लेकिन फिर क्या होता है, घूम फिर के वही प्लास्टिक्स वापस से हमारे जीवन का खास हिस्सा बन जाते हैं। आपको बता दूं, प्लास्टिक ऊर्जा का कुचालक होता है, आपके घर का वातावरण बदल जाएगा। आप देखेंगे पहले के घरों में कितनी शांति रहा करती थी। क्या होते थे, कांच के, या तो कांच के भरनियाँ होती थी या फिर स्टील के बर्तन, स्टील के डब्बे आदि हुआ करते थे, तांबे के बर्तन आदि हुआ करते थे, डब्बे आदि। लेकिन धीरे धीरे प्लास्टिक ने जगह ले ली और प्लास्टिक हो गए। इंसान की फीलिंग्स भी प्लास्टिक होती गई, दिखावटी होती गई, बनावटी होती गई और धीरे धीरे रिश्ते मरने लगे हैं। प्लास्टिक की अधिकता से घर में नकारात्मक ऊर्जा का निर्माण होता है, स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होता है, रिश्तों के लिए हानिकारक होता है। खासकर अगर आप प्लास्टिक की बोतल में पानी पीते हैं, प्लास्टिक की प्लेट में भोजन करते हैं, यह आपके स्वास्थ्य पर प्रतिकूल असर डालता है। और जिस तरह पीतल या तांबे के ग्लास में पानी पीने से उसके तत्व हमारे शरीर में जाते हैं, तो इसी तरह से अगर आप प्लास्टिक की बोतल से पानी पीते हैं तो उसमें जो मौजूद विषैले तत्व होते हैं वो आपके शरीर में प्रवेश करते हैं और प्लास्टिक इसीलिए कैंसर का कारण बन चुका है। दोस्तों, प्लास्टिक की चीज़ें जहाँ तक चेष्टा करें घर से बिल्कुल दूर कर दें धीरे धीरे। मैं आपको ये नहीं कह रही हूँ अभी आप फेंक दें सारी चीज़ें, पर ग्रेजुअली जैसे जैसे टूटती जाएं तो नई चीज़ जब आप लेके आएंगे तो प्लास्टिक लाने के बजाय आपको प्रॉपर धातु की चीज़ें अपने घर पे रखनी चाहिए। दोस्तों, इसके अलावा भी हम क्या करते हैं, जो पुरानी दवाइयाँ होती है, एसिड की बॉटल्स होती है, टॉयलेट क्लीनर सोप्स होते हैं, फिनाइल होते हैं, जहरीले रसायन होते हैं, कीटनाशक होते हैं, मच्छर मारने की दवा, एंटीबायोटिक्स, अधिक जो बल्ब एक्स्ट्रा हम बल्ब्स आदि ला के रखते हैं, एयर फ्रेशनर्स रखते हैं, ये सभी चीज़ें हमारे घर में, घर के वातावरण को विषैला बनाती है। इसलिए ये दिखाई नहीं देती है स्थूल रूप से, लेकिन हवा का गुण धर्म इससे बदल जाता है। इसलिए सभी हानिकारक चीज़ें जो मैंने बताई है, जो विषैले टाइप की होती है, इनके लिए एक नियुक्त स्थान आप करके रख दें। इसको घर में इधर उधर फैला कर इन चीज़ों को ना रखें। ऐसी वस्तुओं के लिए अलग से लकड़ी या लोहे का एक बॉक्स बनवा लें और उसमें रखें जो किचन और बेडरूम से आपके दूर हो। कई लोग अपने घर में अनावश्यक पत्थर, नगीने, अंगूठियाँ, ताबीज़, जो भी रास्ते में गए कहीं से कुछ उनको स्टोन्स अच्छे लगे, जो भी शास्त्रों के सामान होते हैं या ज्योतिष की चीज़ें होती है, किसी ने बोल दिया ये ले लो, या किसी ने आपने समझ लीजिए पन्ना आपने पहना, पुखराज पहना, काफ़ी दिन पहना आपने उतार के उसको रख दिया, इस तरह के अनावश्यक पत्थर, नग, अंगूठी, ताबीज़ कहीं कहीं सामान घर में आप रख के छोड़ देते हैं। आपको ये मालूम नहीं होता है कौन सा नग आपको फ़ायदा पहुंचा रहा है घर में और कौन सा नग नुकसान पहुंचा रहा है। आपको तुरंत इन चीज़ों को पहले किसी ज्योतिष से पूछ लें कि ये चीज़ें आपके लिए फ़ायदेमंद है या नहीं, और अगर नहीं है तो इनको तुरंत आपको घर से हटा देना चाहिए। आप समझ लें कि एक छोटा सा पत्थर आपके भाग्य को दुर्भाग्य में बदलने की क्षमता रखता है और धीरे-धीरे आपके घर की ऊर्जा, आपके घर के वातावरण को बदल कर रख देता है।
दोस्तों, इस तरह से मैंने बताई है कि कुछ छोटी छोटी चीज़ें या जैसे घर की खिड़की या दरवाजे से नकारात्मक चीज़ें दिखाई देती है, सूखा पेड़ है, फैक्ट्री की चिमनी से धुआं निकलता हुआ दिखाई दे, तो ऐसे दृश्यों से भी बचने के लिए आपको अपने घर को पर्दों से कवर करके रखना चाहिए। घर के मुख्य द्वार पे अगर उसके सामने बिजली का खंभा हो, ट्रांसफार्मर लगा हो, इससे नकारात्मक ऊर्जा का निर्माण होता है और घर के लोगों के जीवन में रुकावटें पैदा करता है, असफलता का सामना करना पड़ता है। तो इसे तुरंत आपको हटा देना चाहिए और नहीं तो कम से कम अपने मुख्य द्वार पर कांच का सामान कुछ लगा देना चाहिए। आप चाहें तो डायरेक्ट मिरर लगा सकते हैं ताकि द्वार भेद आपका ख़त्म हो जाए। आप चाहें तो पंचमुखी हनुमान जी की फ़ोटो लगा सकते हैं चौखट के ऊपर, और या फिर आप बंदरवार लगाएं जिसमें कांच लगे हों। और साथ ही साथ आप अपने मुख्य द्वार के दोनों साइड में 9 इंच के आपके सिंदूर से आपको स्वस्तिक चिन्ह बनाकर रखना चाहिए। समय समय पर इसको फ्रेश करते रहें और फिर आप देखेंगे दोस्तों किस प्रकार से सभी नेगेटिव एनर्जी आपके घर से दूर रहती है। और भी बहुत सारी चीज़ें होती है, मैंने ट्राई किया आपको बेसिक चीज़ें बताऊं कि आप घर से किस प्रकार से टूटी फूटी चीज़ें, जो भी किसी के फालतू गिफ्ट्स आए हुए हों, लोग आपको अक्सर समय समय पे गिफ्ट करते रहते हैं और आप क्या करते हैं, ध्यान भी नहीं देते हैं कि क्यों राहु की चीज़ें हो सकती है। जैसे फालतू कांच का सामान अगर आपको किसी ने गिफ्ट किया, वो आपके लिए घर में राहु दोष उत्पन्न कर सकता है। आपको समझ भी नहीं आता अचानक से आपके घर पे चेंजेस क्यों आ रहे हैं, बदलाव क्यों आ रहे हैं, क्या नकारात्मकता आ रही है। आप उसको संजो के रखते रहते रखते रहते हैं और वो चीज़ आपके घर को बर्बाद कर जाती है। तो इस तरह की कोई गिफ्ट आदि हो तो उसको आपको घर से बाहर कर देना चाहिए दोस्तों। और फिर देखिए ये आने वाली होली आपके जीवन में कैसे पॉजिटिव बदलाव करती है। मैंने कुछ चीज़ें बताई है आपको होली के पहले आपको घर लानी चाहिए। अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो प्लीज़ उन्हें लेके आएँ, और अगर नहीं कर सकते हैं तो गुलाल के टोटके मैं बताने वाली हूँ, राख के टोटके बताऊंगी आपको जिसके बिल्कुल भी पैसे नहीं लगते हैं। आप उन उपायों को करें और फिर आप देखें दोस्तों कैसे आपकी ज़िंदगी में पॉजिटिव बदलाव आता है। कर लीजिए ये उपाय दोस्तों, और अपने फ्रेंड्स, फैमिली, मम्मी पापा, भाई बहन, बच्चे सभी से बताएं कि इस बार होली पे हम धमाल करेंगे बहुत ही सच्चे दिल से। एक तरफ जहां रंगों की होली मनाएंगे, वहीं पे होली की राख से खूबसूरत सी पॉजिटिव एनर्जी अपने घर पर लेकर आएंगे। तो कर लीजिए ये उपाय दोस्तों, फ्रेंड्स, फैमिली, मम्मी पापा, भाई बहन, बच्चे सभी लोगों से शेयर ज़रूर करें। किसी भी तरह के प्रश्न हो प्लीज़ मुझे वीडियो के नीचे लिख के वीडियो से रिलेटेड प्रश्न मुझे पूछ ले। और हाँ दोस्तों, सब्सक्राइब करके रखें ताकि आने वाले वीडियो से आप और मैं कनेक्टेड रह सकें। Love you all, take care, जय माता दी, बम बम भोलेनाथ की।